ना सिर्फ लड़कियों का, लड़कों का भी शोषण होता है। ऐसा नहीं होता है कि फिज़िकल शोषण होना ही एक शोषण है। हमें लगता है बस यही है तो शोषण है। नहीं, अगर आपके बच्चे को good touch, bad touch, good touch क्या होता है, सिर्फ इस नंबर पर डायल कर दिए और जो आपके साथ गलत कर रहा है उसको छोड़ा नहीं जाएगा। नमस्कार, मैं Dr. Mehak Bansal हूँ। मैं एक पीडियाट्रिशियन चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ और एक चाइल्ड आईसीयू स्पेशलिस्ट हूँ। साथ साथ मैं एक child welfare committee member और चाइल्ड लाइन लुधियाना का वॉलंटियर हूँ। आठ साल पहले मैंने बच्चों के शोषण पे काम करना शुरू किया। सो, आपने बहुत अखबारें आज तक न्यूज़ में देखी होंगी, एक पाँच साल की बच्ची का शोषण किया किसी स्कूल के कर्मचारी ने, एक तीन साल की बच्ची का शोषण किया उसके किसी अंकल ने, और एक सात साल की बच्ची का शोषण किया किसी उसके रिश्तेदार ने। जो मेरी सबसे जो दर्दनाक और दहला देने वाली कहानी थी कि जब मुझे बताया गया कि एक 10 साल की बच्ची का ने एक शोषण के बाद एक बच्चे को जन्म दिया। सात महीने तक, जो कि तीस हफ्ते तक, बच्ची को पता ही नहीं चला कि उसके पेट में बच्चा है। और जब इसके किसी अंकल ने ही इसका शोषण किया था, तो जब पता चला तब तीस हफ्ते पूरे हो चुके थे। सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया और बच्ची को बच्चा डिलीवर करना पड़ा। और मैं आपको जानकारी देना चाहती हूँ कि 20 हफ्ते तक सरकार जो है कोई भी जो अबॉर्शन है अलाउ करती है और 24 हफ्ते तक एक कमेटी बैठती है, वो दो गायनोकोलॉजिस्ट के साथ अबॉर्शन कर सकती है। उसके बाद ये समय निकल जाता है। सो, हम एक दहला देने वाले कुछ फैक्ट्स हैं हमारी कम्युनिटी के कि हिंदुस्तान में 50% से ज़्यादा बच्चे किसी ना किसी तरह का शोषण होता है, फिज़िकल शोषण, मेंटल शोषण या कोई और। और इसमें से 79%, 80% के आसपास जो शोषण है आसपास के Family मेम्बर्स करते हैं। और इसमें से 70% केसेस रिपोर्ट ही नहीं होते क्योंकि हमें शर्म आती है। ये सोशल स्टिग्मा है जिसके बारे में हम बात नहीं करना चाहते। और ना सिर्फ लड़कियों का, लड़कों का भी शोषण होता है। और कम से कम छः में से एक लड़का और पाँच में से एक लड़की किसी ना किसी तरह के शोषण का शिकार होते हैं। जो सबसे वनरेबल एज ग्रुप है वो है पाँच से बारह साल। अब इसमें दिक्कतें कहाँ आती हैं, हम क्यों ये शोषण रोक नहीं पाते या क्यों ये शोषण होता है, हम कहाँ चूकते हैं?
पहली बात, हमें ये नहीं पता कि हमें बच्चों से बात करनी है, किस उम्र में बात करनी है, कब बात करनी है, क्या सिंपल शब्द यूज़ करने हैं बच्चों के साथ बात करते हुए ताकि उनको बुरा ना लगे। और इसको हम सोशल स्टिग्मा पहुंच समझते हैं कि हम बच्चों से बात कैसे करें। बहुत सारे लोग सोचते हैं आठवीं नौवीं की कक्षा में जब किताबें आपको पढ़ने को मिलती हैं जिसमें रिप्रोडक्टिव का चैप्टर होता है, वहीं पे बच्चे सीख लेंगे, हमें बताने की क्या ज़रूरत है। और इस चीज़ पे हम काम करते हैं जिसमें इन सबको कैसे बचाया जा सकता है। इसको एक प्रोजेक्ट हमने बनाया जो उसको बोलते हैं डार्कनेस टू लाइट। इस चीज़ का इलाज क्या है? एजुकेशन, शिक्षा देना, अपने बच्चों को शिक्षा देना। हर माँ बाप का, हर टीचर का और हर प्राणी का इस कम्युनिटी में एक दायित्व है कि वो अपने बच्चों को सिखाए कि शोषण क्या होता है, उससे बचना कैसे। दूसरा, आपके सामने जब भी शोषण हो उसको रिपोर्ट करें, आंखें बंद नहीं करें और चुप नहीं रहें, क्योंकि एक चीज़ वो कभी ना कभी हमारे साथ हो सकती है। दूसरा, ये पनिशेबल ऑफेंस है। और तीसरी चीज़, रिपोर्ट करें और उसकी मदद करें आगे चल के। सबसे पहले जो एक इन्फॉर्मेशन मैं आप सबको देना चाहती हूँ वो है कि पॉक्सो एक्ट के अकॉर्डिंग ऐसा नहीं होता है कि फ़िज़िकल शोषण होना ही एक शोषण है। हमें लगता है बस यही है तो शोषण है, नहीं। अगर आपके बच्चे को कोई स्टॉक करता है, उसका पीछा करता है, उसकी उसको गंदे वक्त वर्ड यूज़ करता है या उसको पोर्नोग्राफिक मटेरियल दिखाता है या उसके प्राइवेट पार्ट्स देखता है या आप उसके प्राइवेट पार्ट्स देखते हैं, सब सब शोषण में आता है। सो शोषण की डेफिनेशन पहले अपनी ठीक की जाए। दूसरा, हम बच्चों का जो प्रोजेक्ट करते हैं वो है darkness to light. That means पाँच, चार से बारह साल के बच्चे, जैसे मैंने बताया कि सबसे वनरेबल एज ग्रुप है, उसमें हम बच्चों को सिखाते हैं अच्छा छूना क्या होता है, बुरा छूना क्या होता है, और आ, बुरा छूना या इसको सीक्रेट टच बोलते हैं, ये क्या होता है। अब सिंपल शब्द यूज़ करने हैं, सिंपल, ताकि बच्चे जो हैं वो समझ पाएँ और आगे जाके कहते हैं ना रिप्रोड्यूस कर पाएँ, अपने साथियों को बता पाएँ सिंपल तरीके से। पाँच नौ साल से ऊपर की बच्चियों को हम जब मेंस्ट्रुअल हाइजीन पढ़ाते हैं तब उनको बता देते हैं कि बेटा कैसे सर्कल चलता है। और जो बड़े बच्चे हैं जो 12-13 साल से ऊपर हैं उनके लिए हम सिंपल वर्ड्स यूज़ करते हैं, सेल्फ अवेयरनेस प्रोग्राम, अपना बचाव कैसे किया जाए, ये वाले चीज़ यूज़ करते हैं। अब इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है क्या सिंपल शब्द यूज़ करना।
ताकि जैसे good touch, bad touch. Good touch क्या होता है? जो हमें अच्छा लगे, हमें खुशी मिले, हमें सुरक्षित महसूस करे, वो गुड टच होता है। बैड टच क्या होता है? जब हमें बहुत बुरा लगे, हमें रोना आए, हमें शर्म आए, वो किसी भी तरह का टच हो सकता है, that is a bad touch. और जब हम बच्चों को सिखाते हैं, हम उनको ये बताते हैं कि प्राइवेट पार्ट्स कौन से होते हैं, और जो स्विमिंग कॉस्ट्यूम के अंदर जो बच्चे के पार्ट्स कवर होते हैं वो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, और कोई आपकी परमिशन के बिना उनको छू नहीं सकता है। कौन छू सकता है? आपके पेरेंट्स और आपके कोई केयर गिवर जो बच्चे बचपन से आपको पला बढ़ा रहे हैं, उसके लिए हम सेफ्टी सर्कल बनवाते हैं बच्चों से कि आपकी मम्मी से बनवाओ कि कौन-कौन आपको आपकी केयर कर सकता है। सेकंड, अगर आपके साथ कभी शोषण होता है, कभी कुछ ग-, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, आपने चुप नहीं रहना, आपने बताना है। तो पहली चीज़ आपने शाउट करना है, वहाँ से शाउट करके भाग जाना है और एक ट्रस्टेड अडल्ट जो आपके आसपास है उनको बताइए या आपके पेरेंट्स को बताइए। और एक चीज़ जो आपने बच्चों को सिखानी है वो बहुत ज़रूरी है रिगार्डिंग पॉक्सो एक्ट, ये आपको भी पता होना चाहिए। चाइल्ड लाइन और child welfare committee. Child line एक नंबर है, उल्टी गिनती, जब हमने नंबर सोचा था तो उल्टी गिनती करी, 10 9 8। चाइल्ड लाइन एक नंबर है, आपका कोई मदद नहीं कर रहा, आपका कोई नहीं सुन रहा, सिर्फ इस नंबर पर डायल कर दिए और जो आपके साथ गलत कर रहा है उसको छोड़ा नहीं जाएगा। और सबसे बड़ी बात, अगर आप किसी के बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं तो आपकी जो आइडेंटिटी है बिल्कुल गुप्त रखी जाएगी, आपको अपनी आइडेंटिटी बताने की ज़रूरत नहीं है। So this is about child abuse and child line, and next is your child welfare committee. बाल भलाई कमेटी हर डिस्ट्रिक्ट में है, जहाँ पे जो शोषित बच्चे हैं वो जाके माँ बाप उनको रिपोर्ट कर सकते हैं, उनको प्रॉपर केयर दी जाएगी। और डिस्ट्रिक्ट child protection ऑफिसर, ये भी एक काम है। सो, आइए मिलके इस बच्चों के शोषण से रोकिए, इससे लड़ें, क्योंकि ये हम सबका एक कर्तव्य है सोसाइटी के लिए हमारे। और एक बात हमेशा बोलती हूँ, prevention is better than cure. अगर हमने एक ज़िंदगी बचा ली, हमारा पर्पस इस ज़िंदगी में आने का पूरा हो जाता है। Thank you.